विकास का स्लोगन इन्होंने दे दिया, अब सबका साथ सब सबका विकास। तो एक्चुअली क्या था, उद्योगपतियों का साथ और अपना विकास।
नीतीश कुमार जो मुख्यमंत्री हमारे बिहार के हैं, लगातार प्रधानमंत्री मोदी के सामने झुक जाते हैं, इसको आप लोग कैसे देख रही हैं?
हैं, इस समय देश को वैसे भी चार ही लोग चला रहे हैं, दो खरीद रहे हैं, दो बेच रहे हैं। तो जिनको अपना विकास चाहिए, मेरा मेरा सबसे बड़ी ताकत मेरा विकास का जो मुद्दा है, तो ये सभी सभी समीकरण फेल होंगे जब ये मुद्दा लेके मैं आगे बढ़ रही हूँ।
अगर आप विधायिका बन जाती हैं चैनपुर से तो सबसे पहला काम क्या करेंगी आप? नीतीश कुमार विकास पुरुष के नाम से जाने जाते हैं, उनके मंत्री भी काफ़ी एक्टिव रहते हैं chainpur vidhansabha में, काफ़ी मतलब लोगों से जाके मिलते जुलते रहते हैं, फोटो भी अपलोड करते रहते हैं सोशल मीडिया पर।
जी। जी।
इसको आप कैसे देख रहे हैं? क्या
एक जनता के प्रति प्रतिनिधि के रूप में किसी काम का कोई मुद्दा ही नहीं है, ये लोगों से मिलने का और फोटो अपलोड करने का मुद्दा है।
2025 का विधानसभा चुनाव बहुत कम समय है, सभी प्रत्याशी चुनाव में लग चुके हैं और चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। इस वक्त हम बातचीत करेंगे chainpur vidhansabha से चुनाव लड़ने वाली कांग्रेस की प्रत्याशी अचला सिंह से और 2025 में सीधे मुकाबला टक्कर देंगी मंत्री मोहम्मद जमां खान को, जो कि बिहार सरकार में मंत्री हैं। और बातचीत करते हैं कि chainpur vidhansabha में क्या-क्या समस्याएं हैं और वहां पे जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को ये कैसे दूर करेंगी और वहां से अगर वहां से विधायक अगर चुनी जाती हैं तो आ, सीधे बातचीत करते हैं और जानते हैं। आ, सबसे पहले स्वागत है आपको।
नमस्ते नमस्ते, धन्यवाद।
chainpur vidhansabha जो कि वहाँ से जमा खान विधायक है, जो कि आज बिहार सरकार में मंत्री भी हैं, नीतीश सरकार में आ, मंत्री जमां खान, उनको आप कैसे टक्कर देंगी?
जी
आप दो हज़ार पच्चीस में वहाँ से चुनाव लड़ने वाली हैं।
जी, टक्कर देने की जहाँ तक बात है, सीधी सी बात है, आ, हमारी पार्टी का जो मुद्दा है और हमारी गठबंधन सरकार का विकास, और ये अपने आप में काफ़ी स्ट्रांग और बड़ा मुद्दा है, जो कि इनकी गवर्नमेंट इसमें बिल्कुल भी विफल रही है, इनकी सरकार। तो इतना मजबूत मुद्दे के साथ तो मुझे फिर और कुछ सोचना ही नहीं है, तो मैं अपने इसी मुद्दे के साथ इनको टक्कर देने वाली हूँ।
नीतीश कुमार विकास पुरुष के नाम से जाने जाते हैं, उनके मंत्री भी काफ़ी एक्टिव रहते हैं chainpur vidhansabha में, काफ़ी मतलब लोगों से जाके मिलते जुलते रहते हैं, फोटो भी अपलोड करते रहते हैं सोशल मीडिया पर।
जी। जी।
इसको आप कैसे देख रहे हैं? क्या जो मंत्री हैं वाकई वहाँ के जो जनता की समस्याओं को दूर कर पाते हैं या सिर्फ फोटोबाजी करते रहते हैं सोशल मीडिया पे?
देखिए, अब तो आपके सारे सवालों में ही मेरा जवाब था कि आपने कह दिया कि सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं, लोगों से मिलते जुलते हैं, लेकिन इसमें विकास का और किसी एक जनता के प्रति प्रतिनिधि के रूप में किसी काम का कोई मुद्दा ही नहीं है। ये लोगों से मिलने का और फोटो अपलोड करने का मुद्दा है। विकास पुरुष जुमला रह चुका है और अभी और उस जुमलेबाजी को कितनी बार भी यूज़ किया जा सकता है, लेकिन धरातल पे कुछ कुछ तो दिखना चाहिए कि सिर्फ जुमलेबाजी से काम चलेगा।
आपके हिसाब से क्या क्या समस्या है chainpur vidhansabha से?
देखिए, chainpur विधानसभा वैसे भी अति पिछड़ा विधानसभा माना जाता है, तो अति पिछड़ा में आप समझ रहे, पिछड़ा ही काफ़ी कुछ पिछड़ा में बहुत कुछ समस्याएं हैं और अति पिछड़ा तो आप समझ सकते हैं। तो बेसिक जो नीड है, जो बेसिक नीड है आपके सूरत, शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार, वो तो बिल्कुल किसी भी धरातल पे नहीं है। और रोड है और महिलाओं के लिए सुलभ शौचालय और जो ये बेस और भी चीज़ें जो इसको इस, इसके साथ जोड़ी जा सकती हैं, ये कहीं मतलब सरकार का जो एक काम होना चाहिए वो हम सरकारी काम के नाम पे कुछ भी नहीं। हाँ, और जहाँ जहाँ तक बात आती है कि आ, मंत्री जाते हैं, मिलते हैं और आ, जनता से मिलते हैं, तो उन्हें खुद भी पता होगा रोड नहीं है। आप तो बड़ी बड़ी गाड़ियों में चले जाते हैं और जनता का क्या, जिन्हें कि अभी कुछ लो, कुछ लोगों से मुझे सुनने में मिला कि आज भी वहाँ पे जो हमारा अधौरा प्रखंड है उसमें आज भी महिलाओं की जब प्रेगनेंसी होती है तो वहाँ पे आ, कंबल और शॉल में ले जाया जाता है।
जी।
तो आप समझ सकते हैं कि पैदल पहाड़ी क्षेत्र में और जा वो भी प्रेगनेंसी के लिए, डिलीवरी के लिए कंबल और शॉल में शहरों तक लोग ले जाते होंगे तो उनकी क्या स्थिति होगी। और कभी-कभी जब पहाड़ के रास्ते बंद हो जाते हैं तो उन लोगों के पास कहीं भी बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं होता। तो वो जो हम सुना करते थे आदिवासी क्षेत्र, आदिवासी रहन सहन, तो वो एक्चुअल वहाँ पे तो जो हम इमेजिन कर सकते हैं पूरा जंगल में रहने की जो स्थिति है वो वहाँ की स्थिति है। आज जबकि आपके आपकी प्रेजेंट सरकार के मंत्री वहाँ पे हैं और उसी समुदाय के मंत्री हैं, अति पिछड़ा समुदाय, और फिर भी ये स्थिति है।
आप उनकी
तो आपके पास तो बहुत सारे मुद्दे होने चाहिए, बहुत सारे फैसिलिटी होनी चाहिए जनता को देने के लिए, लेकिन वहाँ दूर दूर तक कुछ नहीं है। बस वहाँ उस क्षेत्र में काफ़ी दिनों से चलता आ रहा है, विधायक बनना है, मंत्री बनना है, उसके बाद भूल जाना है, किसी भी पार्टी से एंट्री करना है, उसके बाद मेन सरकार के पार्टी में दल बदल लेना है, जनता का विश्वास लेके किसी पार्टी से आना है और फिर बदल के अपना अपना मोटो पूरा होना चाहिए। तो विकास तो यहाँ मंत्री और विधायक लोगों का हो रहा है और उद्योगपति का तो हो ही रहा है। अब तो आपके नीतीश जी भी जाके उद्योगपतियों की सरकार में मिल गए। तो विकास उन लोगों के लिए है जो वो जो वो जो जुमला या जो भी विकास विकास की बात करते हैं वो अपने लिए बात करते हैं, वो जनता का वहाँ कोई है ही नहीं।
2005 से ही देखा जाए अगर 2005 से ही वहाँ पे एनडीए की सरकार है बिहार में और नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने हुए हैं। आज भी अगर chainpur vidhansabha में देखा जाए, सासाराम लोकसभा सीट में देखा जाए तो वहाँ पे सड़क की काफ़ी सारी समस्याएं हैं। लोग पहाड़ के रास्ते से अस्पताल जाते हैं, स्कूल की समस्या है वहाँ पे, पीने के लिए शुद्ध पानी नहीं मिलता है, नेटवर्क की इशू आता है। इन सब समस्याओं को अगर आप मान लीजिए विधायक बन जाती हैं चैनपुर से तो आप कैसे समाधान कर पाएंगे?
समाधान करने के लिए तो मैं उस, मैंने उस क्षेत्र को चुना है जहाँ की वाकई विकास की ज़रूरत है और जुमले वाली विकास की नहीं, और जनता के विकास की। और बेसिक कम से कम आप जैसे प्रधानमंत्री जी ने क्योटो और क्या-क्या चीज़ें कह के नकार गए, तो मैं उतना तो उतने के लिए मैं वादा नहीं करने जा रही, लेकिन कम से कम बेसिक के लिए तो करने जा रही हूँ कि जो उनको बेसिक सुविधाएं, जो एक सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि आपको उनको देना है, एक विधायक, एक मंत्री, जो भी उस क्षेत्र से चुने, जो जनता के प्रतिनिधि हैं, जो जनता, और ये जिम्मेदारी उनका राइट है, ये आपकी तो जिम्मेदारी बनती है, ये उनका राइट है, कम से कम उनके राइट को आप पूरा कीजिए। तो मैं उस, उस मोटो को लेके चल रही हूँ।
अगर समीकरण की बात की जाए तो उसको आप कैसे टक्कर दे सकती हैं? अगर देखा जाए तो एनडीए में सभी समीकरण के लोग हैं, कुशवाहा भी हैं, मांझी भी हैं, पासवान भी हैं, कुर्मी भी हैं, सभी लोग हैं, तो इन लोगों को आप कैसे टक्कर दे पाएंगी?
देखिए, मेरा जो मैंने बोला शुरू में एक ही बात बोली कि मेरा, मेरा सबसे बड़ी ताकत मेरा विकास का जो मुद्दा है, तो ये समी, सभी समीकरण फेल होंगे जब ये मुद्दा लेके मैं आगे बढ़ रही हूँ और वो दिखता बन रहा है और लोगों में काफ़ी घबराहट भी है, बेचैनी भी है और पता है सभी को कि ये जो समीकरण जो अभी कई सालों से चलता हुआ आ रहा है अब वो फेल होगा, क्योंकि आपने हर जगह धोखा दिया जनता को और अब जनता जान चुकी है कि सेम पैटर्न पे आप समीकरण बैठा के और लोगों का विश्वास जीत के और आप जीत जाएंगे, तो अब ये नहीं होने वाला, जनता समझ चुकी है।
अगर आप विधायिका बन जाती हैं चैनपुर से तो सबसे पहला काम क्या करेंगी आप?
सबसे पहला काम मुझे शिक्षा और स्वास्थ्य, रोजगार के लिए काम चल ही रहे हैं, उस पर बातें भी होंगी और हमारे गठबंधन के जो शीर्ष नेता हैं आपके तेजस्वी जी, वो भी रोजगार पे ही ज़्यादातर बात करते हैं, तो लेकिन लेकिन मेरी तो वो उस पर ध्यान दे रहे हैं, तो लेकिन हमारा मेरा जो बेसिक मुझे अभी लग रहा है कि पहले शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार तो चल ही रहा है साथ में, तो मुझे अपने क्षेत्र में जो सबसे ज़्यादा करना है, जैसे आपने बोला हॉस्पिटल और कॉलेज, स्कूल और कॉलेज, तो उस पर मेरा ज़्यादा ध्यान है। और उसके बाद जो आपने कहा, कहा रोड, क्योंकि रोड ज़रूरी है उन लोगों के लिए जिनको कि कम से कम कंबल में हॉस्पिटल तक या कहीं किसी स्कूल तक या कहीं किसी ऐसे क्षेत्र में न जाने जहाँ उनको ज़रूरत है जाने की, तो कम से कम ये बेसिक नीड तो उनकी पूरी है, उसके बाद क्योटो प्लूटो और विकासशील भारत तो रहेगा ही।
अगर एक सवाल और लेते हैं अंतिम में, नीतीश कुमार जो मुख्यमंत्री हमारे बिहार के हैं, लगातार प्रधानमंत्री मोदी के सामने झुक जाते हैं, इसको आप लोग कैसे देख रही हैं और आपकी पार्टी?
इसको हम लोग वही देख रहे हैं कि वो जो अपना विकास की मैंने जो बात कही थी कि अपना विकास कैसे होगा, <laughs> अपना विकास कैसे होगा, मैं इस पर्टिकुलर पोस्ट को कैसे होल्ड कर सकता हूँ, तो आपको जितने लोगों ने जिन जिनको अपनी कुर्सी प्यारी थी वो सारे लोग मोदी जी के सामने झुक गए। हमारी पार्टी के नेता, हमारे पार्टी के शीर्ष नेता या कोई भी है, वो नहीं झुके, वो अपोजिशन में ही रहे, क्योंकि जिनको कुर्सी प्यारी है वो सामने नतमस्तक होंगे ही। और आप जानते ही हैं इस समय देश को वैसे भी चार ही लोग चला रहे हैं, दो खरीद रहे हैं, दो बेच रहे हैं। तो जिनको अपना विकास चाहिए, ये एक्चुअली जो ये इनका इन इनकी पार्टी में बस कटेंगे बटेंगे और एक रहेंगे अलग होंगे, इसी तरह के नारे नारे भी ऐसे ही होते हैं, स्लोगन्स भी ऐसे ही होते हैं। और गलती से एक बार विकास का स्लोगन इन्होंने दे दिया, अब सबका साथ सब सबका विकास, तो एक्चुअली क्या था, उद्योगपतियों का साथ और अपना विकास, ये एक्चुअली यही था। और सेम आपके नीतीश जी भी अब उसको फॉलो कर रहे हैं कि अब मोदी जी का साथ और अपना विकास।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने।
जी धन्यवाद।
तो हमारे साथ ये कांग्रेस नेत्री अचला सिंह थी, जो कि 2025 में चैनपुर विधानसभा से कांग्रेस के टिकट से उम्मीदवार होंगी और इन्होंने कहा कि सबसे पहले चुनाव जीतते ही वहाँ पे हम सड़क की समस्या को दूर करेंगे, स्वास्थ्य की समस्या को दूर करेंगे और आज भी जो स्कूल्स है उसकी समस्या को हम समस्या का समाधान करेंगे। चलिए बहरहाल इस खबर में इतना ही। आप बने रहता panchayat के साथ। आप इस वीडियो पर क्या सोचते हैं कमेंट्स करके बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।